Hello students, आज हम exercise 5.1 करेंगे, chapter 5, understanding elementary shape, class 6 math, इसका हम page number 89 पर question number 4 को देखेंगे, if ABC, A, B, C are 3 points on a line such that AB is equal to 5 cm, BC is equal to 3 cm and AC is equal to 8 cm, which one of them lies between the other two? तो इस question को हम देखेंगे, solution लिखेंगे, solution में हम क्या करेंगे, कि सबसे पहले, जो सबसे बड़ी इसकी unit है, 5 cm है, यह 3 cm है और यह 8 cm है, तो सबसे बड़ी हमारी क्या है, AC, सबसे बड़ी होगी वही हम line खीज देंगे, तो AC हमारी कितनी दिय है, 8, तो 8 कहां से आ रही है, यहां से, यहां के बीच में, तो हमने यह line खीज दी, उसका नाम क्या है, A और C, tight, तो यह कह रहा है, ABC 3 point है, तो AB बरावर 5 और BC बरावर 3 cm, तो AB, AB बरावर क्या कह रहा है, AB बरावर कह रहा है 5 cm और BC बरावर कह रहा है 3 cm, तो AB हम लगा लेंगे, AB कितना है हमारा 5, तो यहां से हम 5 cm पर लगा लेंगे point, तो यह point है B, तो यह हमारा यहां से, यहां तक, यह कितना हो गया 5 cm और BC कितना हो गया हमारा, यह दिखे, BC कितना हो गया 3 cm, तो यहां पर, यहां से, यहां तक क्या हो गया 3 cm, तो कह रहे हैं, which one of them lies between the other two, कह रहा है कौन से point यह ABC 3 point हैं तो इन में से कौन सा point between में lies कर रहा है बीच में lie है दो points के बीच में कौन सा point lie कर रहा है तो हम लिखेंगे solution B point B lies between A and C between points A and C तो यही इस question का answer है next question के लिए हम लोग next video में मिलेंगे और video पसंद आ रहा हो तो video को like कीजिए और channel को subscribe कीजिए